Mangala Vidya Mandir के सभी छात्रों को आपकी हिंदी की शिक्षिका लोना का नमस्कार। बच्चों, हमने अपने पिछले कक्षा में आपकी पाठ्य पुस्तक की जो दूसरी पाठ थी वो है बिल्ली देखती ही रह गई, उस पाठ को हमने पढ़ाई किए थे। अभी हम पढ़ने जा रहे हैं आपकी दूसरी पाठ, वो है एक कविता है स्कूल बस। वो कविता को अभी हम पढ़ने जा रहे हैं। तो बच्चों, जैसे जैसे मैं इस कविता को पढ़ूंगी आप भी आपका पाठ्य पुस्तक खोलिए और मेरे साथ साथ पढ़िए और अक्षरों पर थोड़ा ज़्यादा ध्यान दीजिए। तो बच्चों, अभी हम शुरू करेंगे हमारी आज की कविता, वो है स्कूल बस। स्कूल बस यहाँ पर आप देख सकते हैं, बस मतलब क्या है, ये हमारे एक यातायात की सहायक है। मतलब यातायात मतलब जो ट्रांसपोर्टेशन जो हम कहते हैं, जैसे कि बस होगा, कार होगा, ट्रेन या जो हवाई जहाज हो सकता है या ट्रेन हो सकता है, इन सब को हम क्या कहते हैं, यातायात हम करके कहते हैं। तो अभी हम इसी यातायात में एक बस है उसके बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। तो बच्चों, मैं आज आपको इस कविता को सुनाने वाली हूँ। तो पढ़ेंगे हम पहले, हमारा पहला पैराग्राफ है, नीली पीली बस है आई, नाम स्कूल का साथ है लाई, कभी नहीं यह धुआं उड़ाती, देखो कितनी दूर से आती। मतलब नीली पीली बस है आई, यहाँ पर आप जैसे ही पढ़ेंगे आपको पता चलेगा नीली पीली मतलब जो बस का रंग कौन सा है, बस का रंग है नीली और पीली, नीला अथवा पीला रंग का बस है। नाम स्कूल का साथ है लाई, आपने देखे होंगे स्कूल बस में हमेशा जिस स्कूल का बस होता है उस स्कूल का नाम लिखा होता है। तो सामने की तरफ अथवा बस की साइड की तरफ क्या होता है, स्कूल की नाम लिखा होता है। तो इसीलिए यहाँ पे बोल रहे कि नाम स्कूल का साथ है लाई, मतलब जैसे जैसे बस जाता रहेगा तो बस को हम कैसे पहचानेंगे वो कौन सा स्कूल का करके, उसके ऊपर लिखी हुई नाम से हम पहचान सकते हैं। तो आगे हम देखेंगे, कभी नहीं यह धुआं उड़ाती, देखो कितनी दूर से आती। कभी नहीं यह धुआं उड़ाती, जैसे कि आप देख सकते हैं ज़्यादातर वाहनों से क्या उड़ता है, धुआं उड़ता है, जो प्रदूषण के कारण भी होता है। पर स्कूल बस में जो यहाँ पर इस किताब में जो बोले हैं वो लोग स्कूल बस, उस स्कूल बस में कभी भी धुआं नहीं उड़ाती है, स्कूल बस कभी भी धुआं नहीं छोड़ती है और प्रदूषण के कारण भी नहीं बनती है।
देखो कितनी दूर से आई ये स्कूल बस, कितनी दूर से आता है। क्यों? क्योंकि अलग अलग जगह से आने वाले बच्चों को, सब बच्चों को एक साथ में लेकर वो स्कूल तक छोड़ देती है ना, तो इसीलिए बोल रहे हैं कि यहाँ पर देखो कितनी दूर से आती, कितनी दूर से यह बस आ रही है। तो बच्चों आगे के पैराग्राफ की तरफ हम चलते हैं, वो है अपने अपने बैग उठा लो, फिर एक लंबी लाइन लगा लो। मतलब अपने अपने बैग ले लो, जो स्कूल बस आने वाला है तो फटाफट हमें क्या करना है, उस स्कूल बस पर चढ़ना है। तो बच्चे लोग क्या बोल रहे हैं, अपने अपने बैग उठा लो, मतलब अपना ही बैग उठाना है, ऐसा नहीं कि, कि दूसरों का बैग है बस आ गया करके बोल के फटाफट दूसरों का बैग पे हाथ नहीं लगाना है, खुद का बैग खुद उठाना है। फिर एक लंबी लाइन लगा लो, मतलब क्या करना है, एक सुंदर सा लाइन बनाना है। बस चढ़ने के लिए हमें कैसे चढ़ना चाहिए, एक लाइन से चढ़ना चाहिए, नहीं तो क्या होगा, एक दूसरे के ऊपर गिरेंगे, धक्का मारेंगे, चोट आ जाएगा। तो इसीलिए हमको स्कूल बस पर कैसे चढ़ना चाहिए, स्कूल बस पर हमें एक लाइन लगाकर चढ़ना चाहिए। एक एक कर सब चढ़ो, आपस में नहीं लड़ो, मतलब एक एक करके स्कूल बस पर चढ़ते जाओ, आपस में लड़ना मत, मुझे आगे जाना है, मुझे आगे जाना है करके कभी नहीं लड़ना है। कैसे स्कूल बस पर चढ़ना है, एक एक करके लाइन करके स्कूल बस के अंदर हमें चढ़ना चाहिए। तो बच्चों अब यहाँ पर आपने क्या सीखा, आपको यहाँ पर सीखा है कि बहुत मतलब एक अच्छी तरीके से हमें स्कूल बस में चढ़ना चाहिए, एक रूल्स फॉलो करना चाहिए हमें हमेशा। तो आगे हम देखते हैं बच्चों, चलती बस में कभी न चढ़ो, अपनी बस को साफ रखो। यहाँ पर क्या बोल रहे हैं आप, चित्र में भी देख सकते हैं, एक लड़की पीछे से भाग रही है बस को चढ़ने के लिए, बस में चढ़ने के लिए भाग रही है। क्यों? शायद देर हो गया होगा या बस छूट गया होगा, इसीलिए वो क्या कर रही है, दौड़ के उस बस को चढ़ने के लिए कोशिश कर रही है। तो इसीलिए बोल रहे हैं कि चलती बस में कभी नहीं चढ़ना चाहिए, हमें कभी भी चलती हुई बस में नहीं चढ़ना चाहिए। अपनी बस को साफ रखो, मतलब अपनी जो स्कूल बस है उस बस को हमें क्या करना चाहिए, साफ रखना चाहिए। क्यों? जैसे कि आप अपने घर में अपने कमरे को जैसे साफ रखते हो या अपना कक्षा में या कक्षा को साफ रखते हो, उसी तरह आपकी स्कूल की बस जो है उस बस को भी आपको साफ सुथरा रखना चाहिए। वो अच्छे बच्चों का आदत है। बस से बाहर न निकालो हाथ, मिलजुल कर बैठो सब साथ। मतलब बस में बाहर न निकालो हाथ। हमें क्या करना चाहिए, बस में कैसे बैठना चाहिए? हाँ, हमें बस में अच्छे से चुपचाप बैठना चाहिए।
तो हमें क्या करना चाहिए? हमें चुपचाप अच्छे बच्चों के जैसे हमें बैठना चाहिए और हमें कभी भी बस में हाथ बाहर डालना या सिर बाहर डालना ऐसे देखना नहीं चाहिए, वो बुरी आदत है। और मिलजुल कर बैठो सब साथ, मतलब क्या है? मिलजुल कर बैठो, मिलजुल कर बैठो करके क्यों बोल रहे हैं? ताकि ऐसे बोलते कि कभी मुझे इधर बैठना है, मुझे फर्स्ट सीट में बैठना है, मुझे फ्रंट सीट में बैठना है, या मुझे पीछे नहीं बैठना है, मुझे उसके साथ नहीं बैठना है करके आपस में कभी-कभी झगड़ा हो जाता है बच्चों का। इसीलिए यहाँ पर क्या बोल रहे कि हमें मिलजुल कर सबके साथ में बैठना चाहिए। हम सब लोग एक आपस में अच्छे से मिलजुल कर रहना चाहिए, अच्छे से दोस्ती बढ़ाना चाहिए। सब बच्चे एक समान हैं, तो इसीलिए हमें कैसे रहना चाहिए? सबके साथ मिलजुल कर रहना चाहिए। तो बच्चों, यहाँ पर आपको क्या सीख मिलती है? यहाँ पर हमको एक यातायात के बारे में पता चल गया। जो यातायात का साधना है जो वो है बस है। जैसे कि मैंने पहले ही कहा, बस हो सकता है, कार हो सकता है, कुछ बच, कुछ बच्चे वैन में आते हैं स्कूल के लिए, या कुछ बच्चे अपने मतलब जो घर में जो पापा रहते हैं या मम्मी लोग रहते हैं वो लोग उनको छोड़ देते हैं। जो स्कूटर या बाइक जो बोलते हैं वो भी हमारा एक यातायात है, जो मतलब ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है, जो सिर्फ स्कूल बस बस ही नहीं है। जैसे कि हम बोल सकते हैं यातायात में हमारा ट्रेन भी आ जाती है और एरोप्लेन जो बोलते हैं, हवाई जहाज आप बोलते हैं, वो भी हमारे यातायात में आता है। तो बच्चों, यहाँ पर आपने एक स्कूल बस के बारे में सीख लिया, स्कूल बस में कैसे चढ़ना चाहिए, कैसे बर्ताव रह-, करना चाहिए, स्कूल बस को बहुत साफ सुथरा रखना चाहिए, इन सब चीज़ों के बारे में आपने सीख लिया है। ये बहुत अच्छी आदत है, तो हर बच्चों को अपनी स्कूल बस को साफ सुथरा रखना चाहिए। जैसे कि आप अपने घर को साफ सुथरा रखते हैं, वैसे ही अपनी बस को भी साफ सुथरा रखना चाहिए। तो बच्चों, अभी आपने स्कूल बस की कविता को आपने पढ़ लिया है, तो इसी कविता को अभी हम वीडियो के सहायता से एक बार देख लेते हैं।
पाठ तीन, स्कूल बस।
नीली पीली बस है आई, नाम स्कूल का साथ है लाई। कभी नहीं यह धुआँ उड़ाती, देखो कितनी दूर से आती। अपने अपने बैग उठा लो, फिर एक लंबी लाइन लगा लो। एक एक कर सब चढ़ो, आपस में नहीं लड़ो।
चलती बस में कभी ना चढ़ो, अपनी बस को साफ रखो, बस से बाहर ना निकालो हाथ, मिलजुल कर बैठो सब साथ।
तो बच्चों, अपने इस कविता को अच्छे से सुन लिया है। अभी हम उसकी अभ्यास कार्य की तरफ चलते हैं, ठीक है। हमारी यहाँ पे अभ्यास कार्य है बच्चों। पहला जो है मैं शब्दार्थ, जैसे कि मैंने वहाँ पे बता दिया है आपको, फिर से मैं एक बार पढ़, पढ़ने वाली हूँ, आप भी मेरे साथ साथ देख लीजिए किताब खोलकर। जैसे कि शब्दार्थ है स्कूल, स्कूल मतलब विद्यालय अथवा पाठशाला जो हम कहते हैं। बैग, बैग मतलब बस्ता, जिसमें आप अपने किताब सब रखते हो उसको बोलते हैं हम बैग या बस्ता कहते हैं। आपस में, आपस में का मतलब क्या है, एक दूसरे के साथ, विद ईच अदर, सभी के साथ में करके। मिलजुल कर, मिलजुल कर मतलब है साथ साथ, टुगेदर, सब साथ साथ में करके। तो बच्चों अभी हम प्रश्नोत्तर की तरफ चलते हैं। तो प्रश्नोत्तर की तरफ हम जैसे चलते हैं, देख लीजिए बच्चों, मैं इसका उत्तर भी यहाँ पे दी हूँ और आपके इसका रिलेटेड नोट्स भी आपको मिल जाएगा। तो आपका पहला प्रश्न है बच्चों, आपकी स्कूल बस किस रंग की है? आपकी स्कूल बस किस रंग की है? तो आपको खुद लिखना पड़ेगा। अभी बाई चांस यहाँ पर स्कूल बस नहीं होने से वो उत्तर छोड़ सकते हो, यही नहीं तो जो कविता में जो उन्होंने दिया है, जो नीला और पीला रंग, उसी रंग को हम अब यहाँ पर लिख सकते हैं। तो आगे का प्रश्न है बच्चों, बस किसका नाम साथ लेकर आई है? बस किसका नाम साथ लेकर आई है? बस वीवा नाम को, मतलब यहाँ पर है, इस बस के ऊपर क्या नाम लिखा है? स्कूल का नाम लिखा है, जो वीवा नाम है, तो वीवा नाम को साथ लेकर आई है। जो आगे है, अभी हम चाहिए तो इस प्रश्न का उत्तर हम बदल सकते हैं, जैसे कि हम अपने अपने पाठशाला का नाम भी हम यहाँ पर लिख सकते हैं, जैसे कि बस Mangala Vidya Vidya Mandir के नाम को साथ में लेकर आई है। तो बच्चों हम यहाँ पर उत्तर भी बदल सकते हैं, जैसे कि बस किसका नाम साथ लेकर आई है? तो आप सब लोग Mangala Vidya Mandir के छात्र हैं, तो हम क्या करेंगे इसका उत्तर, हम इसका उत्तर लिखेंगे Mangala Vidya Mandir के नाम को साथ में लेकर आई है। तो आगे की तरफ चलते हैं बच्चों। बस में कैसे चढ़ना चाहिए? कैसे चढ़ना चाहिए? एक दूसरे को धक्का मारना चाहिए? नहीं, हमें कैसे चढ़ना चाहिए? हमें कैसे चढ़ना है कि बस में लाइन बनाकर एक एक करके चढ़ना चाहिए। हमें अच्छे से लाइन बनाना है और एक के बाद एक चढ़ना चाहिए। तो अगला प्रश्न है बच्चों, अपनी बस को कैसे रखना चाहिए? गंदा करना है ना, हमें क्या करना है? हमें अपनी बस को साफ सुथरा रखना चाहिए। साफ सुथरा, क्लीनलीनेस इज इम्पॉर्टेंट. तो हमें हमेशा बस को साफ सुथरा रखना चाहिए। तो आगे का प्रश्न है, बस में कैसे बैठना चाहिए? बस में शांत और चुपचाप बैठना चाहिए। जैसे कि सिर बाहर डालना, हाथ बाहर डालना, वो सब नहीं करना चाहिए। हमें हमेशा शांत और चुपचाप बैठना चाहिए। तो बच्चों, ये आपका प्रश्नोत्तर है। इसका उत्तर जो आपको नोट्स में इसी वीडियो के साथ में भेजने वाली हूँ। तो आगे की तरफ चलते हैं बच्चों, हमारा दूसरा अभ्यास कार्य है। यहाँ पर इन्होंने कविता की जो पंक्तियों को आ, सही क्रम से नहीं दिए हैं, तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे करके दिए हैं। तो आपको क्या करना है, उस पंक्तियों को सही क्रम से लिखना चाहिए। जैसे कि आपको यहाँ पर एक संख्या डालना चाहिए, नंबर डालना चाहिए। जैसे कि पहला है, जो पहला नंबर कौन सा आता है बच्चों, जैसे कि है नाम स्कूल का साथ है लाई, वो है पहला नंबर पे आता है, पहला अंक में आता है। दूसरा है कभी नहीं यहाँ दुआ उड़ाती। तीसरा है अपने अपने बैग उठा लो। चौथा है अपनी बस को साफ रखो। और आखिरी अंक है वो है बस से बाहर न निकालो हाथ। तो ये सही क्रम से है। तो बच्चों आपको यहाँ पर ऐसे उन्होंने बॉक्स दिए है, उस बॉक्स में आपको नंबर लिखना है, सही क्रम का नंबर लिखना है। तो आगे देखते हैं बच्चों, पढ़ो समझो और जोड़ कर लिखो। तो यहाँ पर क्या है, एक शब्द को उन्होंने अनुच्छेद करके दिए हैं। तो अनुच्छेद वाले शब्द को आपको एक साथ करके लिखना है। जैसे कि यहाँ पर उन्होंने क्या किया है, स्वर और व्यंजनों को पूरा अलग करके दिए हैं और मात्राओं को भी अलग करके दिए हैं। तो मैं सिर्फ उत्तर पढ़ने वाली हूँ, आप इसका उत्तर देख सकते हो और आप चाहे तो जो कविता में से और भी कुछ शब्दों का प्रयोग भी आप कर सकते हो। जैसे कि पहला वाला है बच्चों, नीली, बाद में है अपने, बैग, बैठो, दूर, साथ, लंबी, साफ। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं एक ही एक उदाहरण जैसे ले सकती हूँ। जैसे कि साफ का है, जैसे देखिए स में हल्लत लगा हुआ है, बाद में आ की आ बना, आ स्वर लिखे है, इसका मतलब ह में हल्लत मतलब स आधा व्यंजन है, तो उसमें कौन सी मात्रा लगता है, आ की मात्रा लग जाता है, इसीलिए वहाँ पे सा लिखा है। उसके बाद में फ, फ पे हल्लत है, हल्लत मतलब आधा व्यंजन है, उसके ऊपर क्या लगाया है, अ, तो वो बन गया स, संपूर्ण एक व्यंजन बन गया। तो वो कहाँ पे बन गया, वो साफ करके बन गया। इसके बारे में मैंने पहले आपको एक बार विवरण दे चुकी हूँ, ठीक है। तो आगे हम देखते हैं बच्चों, हमारी अगला अभ्यास कार्य है वो है समान तुक वाले शब्द बनाओ। जैसे कि समान तुक वाले राइमिंग वर्ड से बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछती रहूंगी मैं हमेशा। जैसे कि दूर, दूर, नूर, बस, रस, साफ, माफ, दुआ, कुआं, ये आपका राइमिंग वर्ड्स है। उसके नीचे आप देख लो, मिलान करो, मतलब चित्रों के, चित्रों को उनके नामों से मिलान करना है। ये सब हमारी यातायात है, ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है। जैसे कि आप देख सकते हैं हवाई जहाज, रेलगाड़ी, नाव, कार, ये सब हमारी यातायात है। जो चित्रों के सहायता से आपको क्या करना है, जो जिसका सही नाम है उसके साथ आपको मिलाना है। तो बच्चों आगे है हमारा और एक अभ्यास कार्य, वो है चित्र देखकर नाम लिखो। यहाँ पर कुछ चित्र दिए हैं, उसका सही नाम को आपको लिखना है। इन सब यथा यथा का नाम को आपको बहुत अच्छे से सीखना है क्योंकि एग्जाम में ज़रूर आएगा। जैसे कि मैं चित्र दूंगी तो आपको उसका नाम हिंदी में लिखना पड़ेगा। तो पहला चित्र है आपका, क्या है वो? बस। ये सब यातायात आप सबने देखा होगा ना, ऐसे कोई नहीं कि किसी ने देखा नहीं है, सब लोगों ने इन सब यातायात को आपने देखा है, ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम को आपने देखा है। तो अभी पहला चित्र क्या है बच्चों? हाँ, वो है बस। तो आगे का है कार, उसके बाद में है रेलगाड़ी, जो ट्रेन हम कहते हैं रेलगाड़ी। आगे है हवाई जहाज, हवाई जहाज मतलब एरोप्लेन। आगे है स्कूटर, स्कूटर का मतलब जो हम इंग्लिश में भी स्कूटर ही उसको कहते हैं। जहाज, जहाज मीन्स शिप। तो बच्चों अभी आपने यहाँ पर क्या देख लिया, यहाँ पे छह अलग अलग यातायात को आपने देख लिया है, ट्रांसपोर्टेशन को आपने देख लिया है। इसका नाम को आप बहुत अच्छे से याद भी करना है और उसका अक्षर भी आपको ठीक से ध्यान देना है लिखने के लिए। और इन सब चीज़ों को आप अपने टेक्स्ट बुक में भी कंप्लीट करना है। ये आपका एक्टिविटी होगा बच्चों। आप अपने क्लास वर्क्स में ऐसे अलग अलग या छः भी ले सकते हो या इसका उदाहरण छोड़ के और दूसरा भी कुछ उदाहरण मिल गया तो उसका भी आप चित्र आप अपने क्लास वर्क्स में चिपकाना है। जो आपका जो नया नए शब्द या शब्दार्थ के बाद में आप कहीं पे भी एक मेन आपको इसका एक्टिविटी करना ही है। तो आपको क्या करना है, ऐसे अलग अलग यातायात या ट्रांसपोर्टेशन जो है उनका चित्र चिपकाना है और उसका हिंदी नाम को आपको लिखना है। हिंदी में हम उसको क्या कहते हैं, उसका नाम को आप आपको किताब में लिखना है, एक क्लास वर्क्स में आपको लिखना ही है। ये आपका एक्टिविटी है। तो बच्चों आज के हमारे आखिरी अभ्यास कार्य है वो है यातायात की बत्तियों के बत्तियों का सही मिलान करो। मतलब जो ट्रैफिक लाइट्स जो आप कहते हो, ट्रैफिक लाइट्स का एक ये भी एक एक्टिविटी है, इसको भी आपको करना ही है। आपके क्लास वर्क्स में आपको ड्रॉ करके कलरिंग करना है इसको और उसके सामने उसका नाम लिखना है। यातायात की बत्तियों का नाम लिखना है। जैसे कि रेड लाइट, लाल बत्ती क्या कहती है, पीली बत्ती क्या कहती है, हरा बत्ती क्या कहती है करके आपको लिखना है।
तो बच्चों, आपने सब देखे होंगे ना ट्रैफिक ट्रैफिक लाइट्स को, जैसे कि रास्ते में जाते वक्त आप देख सकते हैं मेन रोड पे आपको हमेशा ट्रैफिक सिग्नल्स मिलती है। तो यातायात की बत्तियों को आपने देखे होंगे। तो यातायात की बत्ती का मतलब क्या है? लाल बत्ती का मतलब क्या है? लाल बत्ती क्या कहते हैं हमें? हमें कहते हैं कि रुक जाओ, वहीं पे जहाँ पे हो वहीं पे रुक जाओ करके हमें कहता है। तो पीली बत्ती क्या कहती है? पीली बत्ती कहती है प्रतीक्षा करो, मतलब प्रतीक्षा करो मतलब वेट करो, थोड़ा देर तक वेट करो। बाद में है आखिर का हमारे हरी बत्ती। हरी बत्ती का मतलब क्या है? ग्रीन कलर्स का मतलब क्या है? ग्रीन कलर हमें कहते हैं जाओ, अभी तुम्हें यहाँ से तुम निकल सकते हो, जा सकते हो करके कहते हैं। तो बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जहाँ पर दो ये दो पेज में जो है दोनों भी आपका एक्टिविटी है, इन दोनों को भी आप अपने क्लास वर्क्स में कंप्लीट करना है। जो लाल बत्ती हमें कहती है रुको, पीली बत्ती कहती है प्रतीक्षा करो और हरा बत्ती कहती है जाओ। इसको आप चित्रों के सहायता से सुंदर से चित्र बना के उसको अच्छे से रंग भी लगाकर आपको ये एक्टिविटी करना है। तो बच्चों आज की पढ़ाई यहीं पर समाप्त होती है। तो आज हमने सॉरी उसके साथ में एक एक्टिविटी भी होगा और एक अभ्यास कार्य भी है बच्चों। यहीं पे आपका जो टेक्स्ट बुक का कार्य खत्म समाप्त होती है। ये हमारा वर्कशीट का है, जैसे कि ये वर्कआउट पेजेस है, आप एक बार देख लीजिए। नीचे दिए शब्दों को उनके चित्र से मिलाओ। यहाँ पर क्या है, कुछ शब्द दिए हैं और कुछ चित्र दिए हैं। तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर मिलन करा करना है। तो ये ऐसा कार्य भी आपका एग्जाम में आ सकता है बच्चों। जैसे कि हर चीज़ का नाम आपको नाम को आप पहचानना चाहिए। जैसे कि स्कूल बस, यहाँ पर स्कूल बस किधर है, हाँ उससे आपको मिलाना है। बाद में छात्र, छात्र मीन्स स्टूडेंट, जो आ, कक्षा स्कूल जाता है एक बच्चा है वो, उसको हम क्या कहते हैं, स्टूडेंट, विद्यार्थी करके हम कहते हैं। बैग, बैग मीन्स बस्ता। पानी का बोतल मीन्स वाटर बॉटल जो हम कहते हैं, पानी का बोतल। आगे है सड़क, सड़क मीन्स रोड, सड़क मीन्स रोड। तो बच्चों आगे हम देखते हैं हमारे आ, आ, अगला अभ्यास कार्य है वो है इन वाक्यों में सही कथन के आगे सही और गलत कथन के आगे गलत का निशान लगाओ। तो यहाँ पर इसी कविता से कुछ कथन दिए हैं जहाँ पे वो लोग बोल रहे सही है तो आपको क्या करना है, सही का चिन्ह लगाना है, गलत है तो आपको गलत का चिन्ह लगाना है। जैसे कि पहला है स्कूल बस धुआं उड़ाती है। उड़ाती है क्या? नहीं, स्कूल बस कभी धुआं नहीं उड़ाती है। तो आगे का है अपने अपने बैग दूसरे से उठवाइए। सही है क्या? नहीं, ये बुरे बच्चों का आदत है। खुद का बैग हमें खुद उठाना चाहिए, दूसरों से हमें नहीं उठाना चाहिए। आगे है आपस में नहीं लड़ना चाहिए। आपस में नहीं लड़ना चाहिए मतलब क्या करना, आपस में लड़ना चाहिए क्या?
नहीं, आपस में नहीं लड़ना चाहिए। सही कहा है उन्होंने, आपस में एक दूसरे के आपस में कभी नहीं लड़ना चाहिए। चलती बस में चढ़ना चाहिए। चलती बस में चढ़ना है क्या? नहीं, ये बहुत दुर्घटना का संभावना होने का संभावना होती है हमेशा। चलती बस में हमें कभी भी नहीं चढ़ना चाहिए। आगे है, मिलजुल कर बैठना चाहिए। सही उत्तर है, मिलजुल कर हमें हमेशा अपने दोस्तों के साथ में, अपने सहपाठियों के साथ में मिलजुल कर रहना चाहिए, मिलजुल कर बस में बैठना चाहिए। तो बच्चों, यहीं पर हमारी कक्षा कार्य या जो आपका एक्टिविटी या अभ्यास कार्य है समाप्त होते हैं बच्चों। आशा करती हूँ आज की पढ़ाई आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। एक स्कूल बस या यातायात के बारे में यहाँ पर पहचान करवाया गया है। तो इसके संबंधित कक्षा कार्य मैं आपको इसी वीडियो के साथ में भेजने वाली हूँ। धन्यवाद बच्चों।